प्रस्तुत है प्रसिद्ध लेखक R.K.Narayan की कहानी। यह कहानी English में है, यहाँ पर हिंदी में रूपांतरण किया जा रहा है। ज्योतिषी का एक दिन कहानी का नाम है। ठीक दोपहर के समय वह अपना थैला खोलता और ज्योतिष की दुकान लगाता। दर्जन भर कौड़ियाँ, कपड़े का चौकोर टुकड़ा जिस पर कई रहस्यमय रेखाएँ खींची होती थी, एक नोटबुक, ताड़पत्रों की एक किताब। उसके माथे पर बहुत सी भभूत और थोड़ा सा सिंदूर लगा होता और आँखों से एक तिरछी चमक यह देखने के लिए निकलती रहती थी कि ग्राहक उसकी तरफ आ रहे हैं या नहीं। लेकिन सीधे साधे लोग इसे देवी शक्ति मानकर भरोसे का अनुभव करते। उसकी आँखों की शक्ति चेहरे पर सबसे ऊपर लगी होने के कारण भी बढ़ जाती। ऊपर माथे पर प्रभावी तिलक और नीचे गालों तक फैली बड़ी काली मूछें के बीच दमकती दो आँखें। किसी अल्प बुद्धि के लिए भी ये इस तरह सजी आँखें बड़ी कारगर सिद्ध होती। प्रभाव जमाने के लिए वह सिर पर गेरुआ रंग की पगड़ी भी पहनता। यह रंग हमेशा सफलता प्रदान करता था। लोग उसकी तरफ इस तरह आकृष्ट होते जैसे फूलों पर मक्खियाँ भिनभिनाती हैं। टाउन हॉल के पास से लगे रास्ते पर वह इमली की एक विशाल वृक्ष की दूर दूर तक फैली टहनियों की छाया में विराजमान होता है। यह एक ऐसी जगह थी जहाँ सवेरे से देर रात तक लोगों की भीड़ गुजरती रहती थी। संकरी लंबी सड़क पर दोनों तरफ तरह तरह की छोटी छोटी दुकानें लगी होती थी। घरेलू दवाएँ बेचने वाले, चुराए हुए लकड़ी लोहे के सामान की दुकानें, जादूगर और सस्ते कपड़े की एक दुकान जिसके लोग ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर हर वक्त लोगों को बुलाते रहते। इसी के बगल में इसी तरह शोर करने वाली एक मूंगफली विक्रेता जो हर दिन अपनी चीज़ को एक नया नाम देकर, किसी दिन बम्बई की आइसक्रीम, किसी दिन दिल्ली के बादाम, किसी दिन राजा की सौगात, और लोग हर वक्त उससे खरीदारी कर रहे होते। भीड़ के बहुत सारे लोग ज्योतिषी को भी घेरे रहते। वह बगल में लगी मूंगफलियों के बड़े से ढेर के ऊपर धुआँ देती जलने वाली आग से निकलती हल्की रोशनी से ही अपना काम चलाता। यहाँ म्यूनिसिपैलिटी ने कोई रोशनी मुहैया नहीं कराई थी। दुकानों पर लगी छोटी छोटी रोशनियों से ही सबको काम चलाना पड़ता था।
एक दो के पास गैस के हंडे भी थे, जिनमें से एक वक्त सू की आवाज़ निकलती रहती। कुछ दुकानों पर खंभों से रोशनी की नंग, नंगी लपट निकलती रहती। कुछ साइकिलों के छोटे छोटे लैंपों से काम चलाते और ज्योतिष की तरह कुछ अपनी रोशनी के बिना ही दूसरों के भरोसे गुजारा कर लेते। तरह तरह की इन बहुत सी रोशनियों से एक अलग ही मंजर बनता, जिनके बीच में चलते निकलते लोगों की छायाएँ अपनी रहस्यमय समा बाँध देती। ज्योतिष को यह माहौल इसलिए बहुत सही लगता क्योंकि जब उसने ज़िंदगी शुरू की थी, तब ज्योतिषी तो बनना ही नहीं चाहता था। दूसरों की ज़िंदगी में क्या होने वाला है, यह जानना तो दूर, वह यह भी नहीं जानता था कि उसकी अपनी ज़िंदगी में अगले मिनट क्या होने वाला है। तब उसे न तो सितारों की कोई जानकारी थी, न उन बेचारे लोगों की जो उसके ग्राहक बनते। बातें करने में जो कुशल था, जो लोगों को खूब पसंद आती, इसलिए अनुमान और अभ्यास से इस काम में उसने अच्छी महारत हासिल कर ली थी। यह नहीं, दूसरे सभी धंधों की तरह यह धंधा भी उतना ही ईमान का धंधा था और दिन भर की मेहनत के बाद वह जो भी कमाई शाम को घर ले जाता, वह ईमान की कमाई ही ही थी। उसने जब गाँव छोड़ा तब यह नहीं सोचा था कि वह क्या करेगा। गाँव में ही रहता तो वही सब काम करता जो पुरखे करते आए थे, यानी खेती का काम। शादी और बच्चे और पुराने घर में हमेशा की तरह गुजर बसर। लेकिन यह नहीं होना था। उसे बिना किसी को बताए घर छोड़ना पड़ा था और आसपास नहीं, करीब 200 मील ज़्यादा दूरी थी। दोनों स्थलों के बीच एक समुद्र की तरह है। वह कोई व्यवसायिक ज्योतिषी नहीं था। उसने अपना गाँव किसी चिंता या भय के कारण गुप्त रूप से छोड़ा था। उसे यह पेशा मजबूरी में अपनाना पड़ा था। उसके जीवन में कटु अनुभवों ने उसे बहुत कुछ सिखाया था। वह मानवीय जीवन की कठिनाइयों को अच्छे से समझ चुका था। वह लोगों के मन की बातों को पढ़ना सीख चुका था। समय के लंबे अंतराल में अपने अभ्यास एवं अनुभव के सहारे उसने स्वयं में लोगों की समस्याओं के हल निकालने की उत्तम कला को विकसित किया था। वह अपनी चतुराई का प्रयोग करके थोड़ी बहुत भविष्यवाणी भी करता था। इस प्रकार वह लोगों को आकर्षित करता था। एक दिन जब वह ज्योतिषी अपना कार्य समाप्त कर रहा था, तब उसने देखा कि एक अजनबी उसके सामने खड़ा है था। उस व्यक्ति को ज्योतिषी ने अपना भावी ग्राहक समझा और इसलिए उसे निमंत्रित किया। ज्योतिषी ने उस व्यक्ति से कहा कि वह उसकी चिंता दूर कर सकता है। ज्योतिषी के कहने पर अजनबी ने उसकी प्रतिभा को चुनौती दी और कहा कि यदि उसने उसे ठगने की कोशिश की तो वह उससे अपने दिए गए पैसे सूद सहित वापस ले लेगा। कुछ देर तक सौदेबाजी करने के बाद अंत में वह दोनों एक सौदे पर पहुँचे। उस आगंतुक ने सिगरेट जलाते समय जब ज्योतिषी से भागना चाहा, किंतु उस व्यक्ति ने उससे चुनौती पूरी करने की जिद की। वह यह जानना चाहता था कि वह अपनी खोज में कामयाब होगा या नहीं। शुल्क में के थोड़ा मोलभाव के बाद उन्होंने एक रुपया पर समझौता किया। ज्योतिषी ने अपनी घबराहट को छिपाया एवं चालाकी से अजनबी से कहा कि उसे जान से मारने की कोशिश की गई थी एवं उसे छुरा मारा गया था। इससे ज्योतिषी के प्रति उसकी उत्सुकता बढ़ी, किंतु उसने उस पर किसी प्रकार का संदेह नहीं किया क्योंकि वह उसे पहचान नहीं पाया। उसने ज्योतिषी से और भी प्रश्न किए और उसके उस प्रश्न के उत्तर में ज्योतिषी ने कहा कि उसे कुएं में डाल दिया गया था। ज्योतिषी ने उसको यह भी बताया कि उसे उसका शत्रु अब तक नहीं मिला है, क्योंकि वह एक ट्रक द्वारा कुचला जा चुका है और उसकी मृत्यु हो गई है। जब ज्योतिषी ने उस व्यक्ति को उसके नाम से पुकारा तो वह आश्चर्यचकित हो गया। ज्योतिषी ने उसे कहा कि यह सब देवीय अंतर्दृष्टि का फल है। इस तरह ज्योतिषी ने संतुष्टिजनक उत्तर दिए एवं अच्छा पैसा कमाया। वह चालाकी द्वारा अपने किए गए अपराध के पाप के प्रायश्चित से बच गया। यह कहानी प्रसिद्ध लेखक R.K.Narayan, जिन्होंने malgudidays बहुत सी कहानियाँ लिखी हैं, उनके द्वारा लिखी गई है। यदि आपको पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।